तो मैं राज और RAJ INDUCTION में आपका स्वागत करता हूं। दोस्तों आज का जो video का टॉपिक रहेगा पावर सप्लाई SMPS के ऊपर में रहेगा। दोस्तों अभी हमारा जो टॉपिक चल रहा था SMPS के ऊपर चल रहा था, तो मैंने आप लोग को बताया था कि इंडक्शन के जितने सारे इंडक्शन कुकटॉप के पीसीबी होते हैं उसके SMPS में कौन सी आईसी लगती है, वो कौन सा आईसी लगा, इसी टॉपिक पे चल रहा था। तो दोस्तों मेरे पास अभी यहाँ पे फोकस करेंगे फिलिप्स कंपनी के इंडक्शन कुकटॉप की मेन कंट्रोल पीसीबी। ओके, अभी दोस्तों इसके SMPS में प्रॉब्लम है। SMPS में प्रॉब्लम कहने का मतलब क्या है कि यहाँ पे देख सकते हैं दोस्तों कि यहाँ पे SMPS में जो आईसी लगे रहती है 8 पिन की आईसी है, ये आईसी यहाँ पे बर्न हो गई है, जल गई है, ब्लास्ट हो गई है, फट गई है। ओके दोस्तों अधिकतम क्या होता है कि 8 पिन की आईसी लगती है, लेकिन दोस्तों जो न्यू मॉडल आ रहा है इसमें दोस्तों यहाँ पे फोकस करेंगे तो 7 पिन की लगी है। तो दोस्तों यहाँ पे आपको क्लियर करूंगा कि अगर आईसी फट जाता है तो इसके जगह पे कौन से नंबर का आईसी लगेगा और उसके बाद दोस्तों इसको कैसे रिपेयर करें। तो सबसे पहले दोस्तों यहाँ पे फोकस करेंगे SMPS power supply हो गया। यहाँ पे दोस्तों एक फ्यूजेबल रेजिस्टेंस लगा रहता है 22 ओम का। क्या होता है जब भी ये SMPS supply खराब होता है या दोस्तों आईसी शॉर्ट होता है, यानी पावर सप्लाई अगर शॉर्ट सर्किट हो जाए, उसके प्रोटेक्शन के लिए यहाँ पे फ्यूजेबल रेजिस्टेंस 22 ओम का यूज करते हैं। ओके, क्योंकि दोस्तों अगर ये 22 ओम का रेजिस्टेंस ओपन हो जाता है ये पावर सप्लाई शॉर्ट होने के बाद। ओके, तो दोस्तों सबसे पहले पावर सप्लाई कैसे काम करता है, इसमें कौन कौन से कंपोनेंट लगते हैं, इसका हम थ्योरिकल पहले समझ लेते हैं, उसके बाद इसको प्रैक्टिकली रिपेयर करके देखेंगे। ओके दोस्तों यहाँ पे देख सकते हैं कि हमारा फिलिप्स कंपनी का जो इंडक्शन कुकटॉप है उसका पावर सप्लाई का ड्राइंग है। नॉर्मली दोस्तों सबसे इंपॉर्टेंट कहाँ से शुरू करेंगे तो आपको पता होगा कि हम यहाँ पे जो फ्यूजेबल रेजिस्टेंस है 22 ओम की, ओके, यहाँ पे दोस्तों हम वोल्टेज जो यहाँ पे आता है डीसी वोल्टेज, यहाँ पे हमारा वोल्टेज आता है 330 वोल्ट डीसी आता है। ओके दोस्तों, उसके बाद में दोस्तों यहाँ पे कैपेसिटर लगता है जिसकी वैल्यू होती है 4.7 माइक्रोफैराडे 450 वोल्ट का। ओके, अब दोस्तों यहाँ पे ये वाला ट्रैक हमारा सीधे आगे जाएंगे तो यहाँ से दोस्तों यहाँ पे वाइपर 12 आईसी, मैं नॉर्मली वाइपर 12 लिख देता हूँ, वाइपर 12 आईसी लगी रहती है। वाइपर 12 के आईसी के 5 नंबर, 6 नंबर, 7 नंबर, 8 नंबर, ये दोस्तों यहाँ पे 330 वोल्ट अप्लाई करते हैं। ओके दोस्तों, यहाँ पे मैंने इसको पॉजिटिव सप्लाई अप्लाई कर दिया। अब दोस्तों ये स्विचिंग कैसे करती है, ये काम कैसे करती है, तो इंपॉर्टेंट क्या होता है सबसे पहले फोकस करेंगे आईसी के 1 नंबर पिन और 2 नंबर पिन, ये दोनों पिन सोर्स होता है। अभी दोस्तों इस सोर्स पिन से यहाँ से देखेंगे, इस सोर्स पिन से सीधे यहाँ पे ट्रैक को, और यहाँ पे दोस्तों एक इंडक्टर यूज होता है। मैंने आपको बताया था कि जहाँ पे 4 पिन का एसएम ट्रांसफार्मर यूज होता है उसको हम इंडक्टर कॉइल बोलते हैं। ओके, क्योंकि दोस्तों ये बक कन्वर्टर जैसे काम करते हैं। इसके पहले video बताया था, अगर नहीं देखे होंगे तो video का लिंक दे देता हूँ, पहले उस video को आप जाके देख सकते हैं। ओके, तो दोस्तों यहाँ से मैंने पॉजिटिव सप्लाई अप्लाई किया और एक नंबर और दो नंबर पिन से मैंने यहाँ पे स्विचिंग कराया और यहाँ पे दोस्तों इंडक्टर के माध्यम से हमारा ये दोस्तों सप्लाई आउट हो गया। इंडक्टर दोस्तों लोड के हिसाब से, आउटपुट के हिसाब से यहाँ पे इंडक्टर कॉइल यूज करते हैं। क्लियर। अब यहाँ पे दोस्तों सबसे पहले देखेंगे इसमें दो तीन कंपोनेंट इंपॉर्टेंट होती है, अभी यहाँ पे फोकस करेंगे। मैंने यहाँ से स्विचिंग कराया और यहाँ से वोल्टेज को आउटपुट लिया, तो उसके बाद में दोस्तों यहाँ पे एक डायोड मिलेगा दोस्तों जो रेक्टिफाई करेगा। ये दोस्तों नॉर्मल डायोड नहीं है, ये एफ आर डायोड है जो रेक्टिफाई करे, क्योंकि दोस्तों इंडक्टर से हमारा जो वोल्टेज होगा एसी के फॉर्म में होगा। फिर इसको डीसी के लिए यहाँ पे एक डायोड लगाएंगे। रेक्टिफाई होने के बाद में दोस्तों आईसी के यहाँ पे फोर नंबर पिन यानी चार नंबर पिन, क्योंकि चार नंबर पिन दोस्तों वीसीसी पिन होती है, तो इसको खुराक चाहिए। ओके क्लियर। तो चार नंबर पिन को यहाँ पे वीसीसी मिल गया। अब दोस्तों इंपॉर्टेंट क्या होती है, जो आईसी का हमारा तीन नंबर पिन होता है, तीन नंबर पिन से यहाँ पे 18 वोल्ट का जीनर लगा रहता है। ये 18 वोल्ट का जीनर दोस्तों यहाँ पे हम बोल सकते हैं फीडबैक जीनर बोलते हैं। ओके, तो ये काम कैसे करता है, यहाँ पे दोस्तों जब 18 वोल्ट होगा, जब जैसे यहाँ पे स्विचिंग होगी, यहाँ पे स्विच होगा, तो यहाँ पे 18 वोल्ट आ जाएगा। तो प्रॉपर आपका यहाँ पे वाइपर बारह जो आईसी है 60 किलो हर्ट्ज से स्विचिंग करता है। ये यहाँ पे समझ लो ऑन हो रहा है, स्विच कर रहा है। लेकिन दोस्तों जैसे थोड़ा सा भी 18 वोल्ट से ज़्यादा होगा तो ये सप्लाई यहाँ पे पॉजिटिव होके इकट्ठा होके और आईसी को जो ऑफ ऑन टाइम है उसको कम करेगी और इसको स्विचिंग होने के लिए रोकेगी। ओके, क्योंकि दोस्तों हमको आउटपुट में कितना चाहिए, 18 वोल्ट चाहिए। तो यहाँ पे कितने का जीनर लगाएंगे, 18 वोल्ट का, क्योंकि फीडबैक हमको कितने चाहिए दोस्तों, 18 वोल्ट से ज़्यादा होगा तो इसकी जो आईसी का जो ऑन टाइम है उसको हमको कम करना है, यानी उसको क्या करना है दोस्तों, ऑफ टाइम में ले जाना है। ओके, तो इसके नाम से यहाँ पे 18 वोल्ट का जीनर करेंगे। जैसे दोस्तों फिर यहाँ पे वोल्टेज बराबर 18 वोल्ट हो जाएगा, फिर से दोस्तों यहाँ पे क्या होगा, फिर आईसी यहाँ पे स्विचिंग होना शुरू हो जाएगी। इसी के नाम से दोस्तों ये 18 वोल्ट का जो जीनर फीडबैक होता है, अगर ये ख़राब हो जाता है या दोस्तों ओपन हो जाता है तो आपका यहाँ पे आईसी स्विचिंग नहीं करती है। दूसरी दोस्तों यहाँ पे दोस्तों आप जो डायोड देख रहे हो, यहाँ पे एफ आर डायोड देख रहे हो, जो इसको वीसीसी चाहिए, क्योंकि अगर ये भी अगर डायोड ख़राब हो जाएगा तो आईसी को वीसीसी नहीं मिलेगा, तो आपका आईसी ऑन नहीं होगी। क्लियर। इंपॉर्टेंट क्या होता है दोस्तों, यहाँ पे एक कैपेसिटर लगा रहता है 4.7 माइक्रोफैराडे 50 वोल्ट का। ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है। अगर एक कैपेसिटर वीक हो जाए या इसकी वैल्यू दोस्तों बहुत कम हो जाए, तभी भी दोस्तों आपका पावर सप्लाई अच्छे से वर्किंग नहीं करेगा, यानी आपका आउटपुट नहीं निकालेगा। क्लियर। अब दोस्तों यहाँ पे फोकस करेंगे, जो यहाँ पे एक डायोड लगा हुआ है, डायोड क्या काम करता है। हम यहाँ से सप्लाई जब स्विचिंग कराते हैं तो दोस्तों जो भी इंडक्टर चार्ज हो जाता है, आपको पता होगा जितने सारे इंडक्टर कॉइल होते हैं या आपका मेन जो इंडक्शन का कॉइल होता है वो एक प्रकार का इंडक्टर है, चार्ज होगा ही। चार्ज होने के बाद दोस्तों जब यहाँ पे हम आईसी को ऑफ टाइम में रखेंगे तो ये कहाँ पे इसका वोल्टेज जाएगा। तो दोस्तों क्या होता है, यहाँ से वोल्टेज पास होके और इसको ग्राउंड में ग्राउंड में चला जाता है। ओके, यानी यहाँ से दोस्तों सप्लाई आएगा और एक ग्राउंड चला जाएगा। इसके नाम से दोस्तों यहाँ पे एक डायोड लगा देते हैं, एफआर डायोड यहाँ पे लगाते हैं। ओके दोस्तों, अब दोस्तों इंपॉर्टेंट यहाँ पे समझ में आ गया। अब हमारा यहाँ पे समझेंगे, ये आपका इंडक्टर कॉइल हो गया। अभी दोस्तों क्या होता है, यहाँ पे जब भी इसमें आपका करंट फ्लो होता है तो इस यहाँ पे एक सेपरेट कॉइल बना दिया गया है। यहाँ पे देख सकते हैं कि हम इसके माध्यम से हम करंट को क्या करते हैं, बहाव करते हैं इसमें, और इसके जोड़ में एक सेपरेट कॉइल बना देते हैं। ओके, तो दोस्तों इसके माध्यम से इसमें भी करंट पैदा होगा। तो यहाँ पे दोस्तों जैसे यहाँ पे करंट पैदा होगा तो इसकी कॉइल की जो क्षमता होती है तो उसको हमने रख दिया है 9 वोल्ट तक। तो यहाँ पे 9 वोल्ट हो जाएगा और ये इसी फॉर्म में रहेगा। फिर इसको डीसी में करने के लिए क्या करेंगे दोस्तों, एक डायोड लगा देंगे और ये हमारा दोस्तों 9 वोल्ट का सप्लाई बन जाएगा। और इसको हम क्या करेंगे दोस्तों, ग्राउंड से जोड़ देंगे। ओके, तो नॉर्मली दोस्तों ये हमारा वैसे ही काम कर रहा है। अब इंपॉर्टेंट यहाँ पे आपको समझ में आ गया होगा, कुछ डाउट होगा तो यहाँ पे दोस्तों जब भी आप देखते हो कि इसके 5 नंबर, 6 नंबर, 7 नंबर पे अगर वीसीसी 330 वोल्ट मिले, फीडबैक के 3 नंबर से जीनर हो, अगर कोई सा भी नंबर हो, अगर आईसी का जैसे मान लो यहाँ पे देखेंगे आईसी फट जाता है यहाँ पे, तो आपको आंख बंद करके वाइपर 12 लगाना है। अब हम इसको प्रैक्टिकली रिपेयर कैसे करेंगे इसके बारे में आपको बताने वाला हूँ। अभी दोस्तों यहाँ पे फोकस करेंगे सबसे पहले, जब भी आपके पास इस टाइप का प्रॉब्लम क्रिएट होता है, यानी कोई सा भी कंपनी का हो, अगर वाइपर बार ऐसे फट जाता है तो क्या करना है दोस्तों, रिपेयर करने से पहले आपको 5 वोल्ट का एडाप्टर लेना पड़ेगा। 5 वोल्ट के एडाप्टर से दोस्तों पहले इसका माइक्रो कंट्रोलर, यहाँ पे देख सकते हैं इसका माइक्रो कंट्रोलर आईसी को आपको चेक करना है, कहीं तो माइक्रो कंट्रोलर आईसी खराब नहीं है, नहीं तो आप क्या करो यहाँ पे पूरी मेहनत कर दो, सप्लाई 5 वोल्ट यहाँ पे रिपेयर करके बना दो और पता चला माइक्रो कंट्रोलर ख़राब है। ओके, तो सबसे पहले दोस्तों अभी यहाँ पे मैं क्या करता हूँ, 5 वोल्ट यहाँ पे देता हूँ इसको, तो यहाँ पे दोस्तों डिस्प्ले और बजर की आवाज़ आनी चाहिए। तो आपको समझ लो 100% श्योर है कि आपका माइक्रो आईसी सही है। तो हम इसको रिपेयर करना शुरू करेंगे। अभी दोस्तों यहाँ पे फोकस करना है, आपको क्या फोकस करना है, सबसे पहले दोस्तों यहाँ पे देख सकते हैं कि जब भी एस एम पी एस में प्रॉब्लम आती है तो एस एम यहाँ पे जो आईसी लगी रहती है तो आईसी को बाहर निकाल दो। आईसी को बाहर निकालने के बाद दोस्तों अभी आपको क्या करना है, जो यहाँ पे फ्यूजेबल रेजिस्टेंस है ये भी यहाँ पे देख सकते हैं 22 ओम की थी, ये भी आपका यहाँ पे ओपन हो गया है। ओके, इसको भी बाहर निकाल दिया। अब दोस्तों आपको कोई सा भी कंपोनेंट यहाँ पे ऐड नहीं करना है, आपको चेक करना है। ओके, तो सबसे पहले आपको मल्टीमीटर लेना है। मल्टीमीटर लेने के बाद दोस्तों यहाँ पे मैंने आपको बताया था कि जो फीडबैक जीनर, मैं अपने लैंग्वेज में बोलता हूँ इसको, मैं 18 वोल्ट का फीडबैक जीनर बोलता हूँ। तो दोस्तों यहाँ पे S M D package में है और यहाँ पे लिखा भी रहता है डी डब्ल्यू टी, ओके 2। तो यहाँ पे दोस्तों जीनर को डायोड रेंज में मल्टीमीटर को रखो और प्रॉपर चेक करो। ओके, यहाँ पे हम प्रॉपर चेक करते हैं। अगर आपको ऐसा लगता है तो जीनर को क्या करो दोस्तों, बाहर भी निकाल सकते हो। तो यहाँ पे दोस्तों मैं जीनर को प्रॉपर चेक कर रहा हूँ तो यहाँ पे हमारा जीनर यहाँ पे लीकेज बता रहा है। ओके, तो हम पहले जीनर को एक तरफ से बाहर निकाल देते हैं। अब दोस्तों आपको फोकस करना है, क्या फोकस करना है, मैंने आपको बताया था कि जीनर लग रहा था लीकेज है। ओके, कंफर्म करने के लिए दोस्तों यहाँ से जीनर को बाहर निकालो और दोस्तों यहाँ पे मैंने लगा दिया, उसको कंफर्म चेक करना है। ओके, तो जीनर को दोस्तों चेक करना है, तो आपको पता नहीं है कौन सा कैथोड है एनोड है, तो नॉर्मली आप मीटर को लो और चेक करो। यहाँ पे देख सकते हैं जीनर यहाँ पे लीकेज बता रहा है। ओके, यानी कहने का मतलब जीनर पूरी शॉर्ट नहीं है, इसको हाफ शॉर्ट बोल सकते हैं या दोस्तों लीकेज बोल सकते हैं। तो यहाँ पे आपका जीनर खराब हो गया है। अभी दोस्तों यहाँ पे क्वेश्चन खड़ा होगा कि सर यहाँ पे 18 वोल्ट का जीनर लगा था S M D में, अगर मेरे पास S M D में नहीं है तो हम क्या डीप में लगा सकते हैं? हाँ जी, अगर आपके पास S M D में नहीं है तो आप इसको डीप में भी लगा सकते हो। लगाने का तरीका आपको ड्राइंग में देखे होंगे, थ्योरी में पढ़े होंगे, वैसे ही आपको यहाँ पे जीनर लगाना है। ओके, अभी दोस्तों यहाँ पे देख सकते हैं कि मेरे पास यहाँ पे 18 वोल्ट का जीनर S M D में है। ओके, इसको Damru टाइप में मैं बोलता हूँ। अभी दोस्तों जिस तरफ यहाँ पे ब्लू कलर आपको दिख रहा होगा, इसका आपका समझ लो कैथोड है, और जिधर दोस्तों ब्लू कलर नहीं दिख रहा उसको एनोड है। ओके, तो दोस्तों हम क्या करते हैं, यहाँ पे फोकस करेंगे और आपको एक ड्राइंग में भी आपको बहुत बार मैंने बताया कि जीनर डायोड को कैसे लगाते हैं, तो अगर आपको पता ही होगा। अभी दोस्तों आपको फोकस करना है, यहाँ पे मैं जीनर लगा रहा हूँ, यहाँ पे दोस्तों देख सकते हैं। तो दोस्तों जीनर जब भी S M D में लगाते हो तो सोल्डिंग आयरन आपको ज़्यादा ओवर हीट नहीं होना चाहिए, क्योंकि जीनर यहाँ पे ब्लॉक ब्लैक होना शुरू हो जाता है। ओके, अभी दोस्तों यहाँ पे फोकस करेंगे, मैंने पहले क्या लगाया, पहले यहाँ पे जीनर लगाया, वहाँ पे दोस्तों 22 ओम का रेजिस्टेंस लगाया, उसके बाद यहाँ पे वाइपर बार लगाया। पहले यहाँ पे कंडेंसर को चार्ज किया, फिर डिस्चार्ज किया, फिर वाइपर बार लगाया। ओके, अब दोस्तों यहाँ पे कंप्लीट हो गया। फिर इसको दोस्तों अच्छे से क्लीन करो। क्लीन करने के बाद दोस्तों इसको सीरीज में सप्लाई देना है, सप्लाई देना है। मल्टीमीटर को मैंने यहाँ से ग्राउंड से जोड़ लिया, इसको डीसी रेंज में सेट कर लिया और यहाँ पे मैं सप्लाई देता हूँ। तो नॉर्मली देख सकते हैं दोस्तों यहाँ पे हम सबसे पहले 5 वोल्ट चेक करते हैं। ओके, तो यहाँ पे मीटर में आप फोकस करेंगे तो यहाँ पे 5 वोल्ट आने लगा, करेक्ट। तो यहाँ पे आपका 5 वोल्ट हो गया। अब दोस्तों यहाँ पे 5 वोल्ट चेक करने के बाद दूसरा हमारा जो सप्लाई होता है 18 वोल्ट। ओके, तो यहाँ पे दोस्तों हम 18 वोल्ट चेक कर सकते हैं। तो यहाँ पे 18 यानी 19 वोल्ट के करीब में आ रहा है, कोई दिक्कत नहीं है क्योंकि फैन नहीं लगा है। अभी दोस्तों मेरा यहाँ पे सप्लाई ओके हो गया, बन गया। अभी दोस्तों आपको यहाँ पे जब तक इसमें डिस्प्ले कंट्रोल पैनल नहीं लगाओगे तब तक बजर की आवाज़ नहीं आती है, आपको पता ही होगा। ये फिलिप्स कंपनी का है, तो हम यहाँ पे डिस्प्ले कंट्रोल पैनल भी लगा लेते हैं और इसको मेन सप्लाई से यहाँ पे जोड़ भी देते हैं, ये देख सकते हैं। तो दोस्तों यहाँ पे मेरी प्रॉब्लम सॉल्व हो गई, पावर सप्लाई यहाँ पे रिपेयर हो गया। फिलिप्स कंपनी के इंडक्शन कुकटॉप में 80% से ज़्यादा यहाँ पे दोस्तों पावर सप्लाई की प्रॉब्लम आती है। पावर सप्लाई में दोस्तों वाइपर ख़राब होता है। अगर उसके जगह पे कोई सा भी आईसी का नंबर हो, अगर आपको नहीं मिल रहा है तो आपको वहाँ पे वाइपर लगाना है। लेकिन वहाँ पे दोस्तों फीडबैक में जो 18 वोल्ट का जीनर है वो बहुत ख़राब होता है। जब भी वाइपर ख़राब होता है, अगर ख़राब भी नहीं है 18 वोल्ट का जीनर, क्योंकि एक से दो रुपये का आता है, उसको आसानी से चेंज कर दो। ओके, तो दोस्तों ये प्रॉब्लम आपके यहाँ पे सॉल्व हो गया। बाकी दोस्तों मेरा एस एम पी एस के ऊपर तीन चार वीडियो और आएगा, आपको जितने सारे डाउट होते हैं वो डाउट को क्लियर करते जाना है। थैंक्स फॉर दोस्तों वीडियो देखने के लिए। अगर घर बैठे इंडक्शन का कंपोनेंट लेना चाहते हो, इसकी पूरी पीसीबी लेना चाहते हो, इस वीडियो को फॉलो करें।
दोस्तों कंपोनेंट कैसे ऑर्डर करें, तो सबसे पहले दोस्तों यहाँ पे गूगल खोलना है। गूगल में लिखना है W W dot Raj induction dot com. Okay, यहाँ से जैसे सर्च करोगे तो आपको यहाँ पे प्रोडक्ट नेम, प्रोडक्ट में जाना है और इसको क्लिक करना है। जैसे इसको क्लिक करोगे तो मेरा यहाँ पे एक वेबसाइट ओपन हो जाएगा। जैसे यहाँ पे वेबसाइट ओपन हो जाएगा दोस्तों तो आप देख सकते हैं सबसे पहले नियम और शर्तें को आपको पढ़ना है। दोस्तों जो नियम और शर्तें हिंदी और इंग्लिश दोनों में है। ओके, अब यहाँ से मेरा प्रोडक्ट शुरू हो जाएगा। सबसे पहले यहाँ पे आठ सौ सड़सठ I D number, हर प्रोडक्ट में आईडी नंबर लिखा रहता है। तो यहाँ पे देख सकते हैं जितने सारे प्रोडक्ट आप देखोगे हर प्रोडक्ट में आईडी नंबर लिखा रहता है। दूसरी चीज़ दोस्तों आपको कम से कम कितना मंगाना है, जैसे यहाँ पे आईडी नंबर 808 है, मीन यहाँ पे कम से कम 10 पीस कंपलसरी है। आईडी नंबर 344 है, कम से कम 5 पीस कंपलसरी है। वैसे दोस्तों हर प्रोडक्ट में आईडी नंबर लिखा रहता है। दोस्तों लगभग 400 से 500 प्रोडक्ट मेरे पास है। अगर आपको जो भी प्रोडक्ट चाहिए उसको चॉइस कर लो और चॉइस करने के बाद दोस्तों जो आपको ज़रूरत होगा वहाँ पे दोस्तों आईडी नंबर नोट करो। जैसे आपको सैंपल के लिए यहाँ पे दिखा रहा हूँ, एग्जांपल के लिए समझने की कोशिश करना, एक तरफ आईडी नंबर और एक तरफ आपको कितना पीस चाहिए उसको नोट कर दो। ओके, और नीचे डिस्क्रिप्शन में मेरा WhatsApp No है, उस WhatsApp No पे सेंड करो। जैसे मेरे पास सेंड करोगे दोस्तों तो आपको मैं एक कोटेशन बना के भेजूंगा 12 घंटे के अंदर में, और उस कोटेशन के साथ साथ में मैं आपको एड्रेस फॉर्मेट भी भेजूंगा। अगर आपके समझ लो मेरे ऊपर विश्वास है दोस्तों, क्योंकि मेरा जो प्रोडक्ट है कैश ऑन डिलीवरी नहीं है, प्रीपेड है, तो दोस्तों वहाँ पे बिल को ओपन करोगे, ओपन करने के नीचे में दोस्तों वहाँ पे मेरा डिटेल्स है, अकाउंट नंबर है, फ़ोनपे है, वहाँ पे दोस्तों अपना जो भी बिल है वो वहाँ पे पे करोगे। पे करने के बाद दोस्तों मेरे व्हाट्सएप पे स्क्रीनशॉट भेज दोगे और उसके दोस्तों 48 घंटे के अंदर में आपका सामान यहाँ से डिस्पैच हो जाएगा। जो आपका डिस्पैच हो जाएगा वो डिलीवरी कुरियर या दोस्तों समझ लो स्पीड पोस्ट के माध्यम से जाएगा। और दोस्तों सेवन डेज से लेके टेन डे के अंदर में आपके घर तक आपका सामान पहुँच जाएगा। तो दोस्तों इस टाइप का आप ऑर्डर कर सकते हो। थैंक्स फॉर दोस्तों।